Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपको हमारे चैनल में। तो आज हम बनाएंगे समोसा। समोसा बनाते समय हमको जिन जिन बातों को सामना करना पड़ता है, जिन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, उस बारे में भी हम बताएंगे। और हमारे समोसे हलवाई के जैसे क्रिस्पी और खस्ता क्यों नहीं बनते हैं, उसके बारे में भी हम बताएंगे। तो चलिए समोसा बनाना स्टार्ट करते हैं। समोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली हूँ एक कप मैदा। एक कप मैदे में हम इसको मोइन के लिए हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। आप ऑयल की जगह पे घी भी डाल सकते हैं। दो चम्मच से ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक कप में बस दो चम्मच ही ज़्यादा होता है। तो हम इसको अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे। और हमारे मोइन का इस तरह से कंसिस्टेंसी होना चाहिए कि हम बांधे तो बन जाए और थोड़ा सा दबाएं तो वो फूट जाए। इस तरह से होगा तो हमारे समोसे एकदम अच्छे बनेंगे। और इसको हम थोड़े-थोड़े पानी की सहायता से अच्छी तरह से गूँथ लेंगे और एकदम टाइट आटा लगाना है। इसका आटा नरम नहीं होना चाहिए और क्यों नरम नहीं होना चाहिए वो भी मैं बताऊंगी। तो देखिए हमने टाइट आटा गूँथ ली हूँ और इसको हम रेस्ट के लिए ढक करके हम रखेंगे दस मिनट। आपके पास सो जो समय, जितना समय है उतना समय रख सकते हैं, दस मिनट, बीस मिनट या तीस मिनट। तो देखिए हम रख दिए हैं। उसके बाद से इसके अंदर फीलिंग बना लेते हैं मसाला। तो मसाला बनाने के लिए पैन में रख दिए हैं तेल और तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। और उसके बाद से मैं यहाँ पे पचफोरन डाल दे रही हूँ। पचफोरन में होता है जीरा, सौंफ, मेथी, सरसों और कलौंजी। इन सभी को पचफोरन बोलते हैं। इसे डालने से इसकी खुशबू और टेस्ट दोगुना हो जाता है। तो उसके बाद से मैं यहाँ पे एक लाल मिर्च, सूखी मिर्च को तोड़ करके डाल दी हूँ और इसको चटकने के बाद से मैं यहाँ पे एक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दे रही हूँ। और इसको हम भूनने के बाद से मैं यहाँ पे एक इंच अदरक के टुकड़े को क्रश करके इसमें डाल दी हूँ और इसको भी हम भून लेंगे। तो देखिए ये भून गए हैं। उसके बाद से तीन उबले हुए आलू को इस तरह से मोटा-मोटा और थोड़ा सा बड़ा ही तोड़ना है, इस तरह से तोड़कर इसमें डाल दी हूँ और इसको चला करके भूनना है हमको अच्छी तरह से। तो देखिए ये अच्छी तरह से भून गए हैं। उसके बाद से मैं यहाँ पे थोड़ा सा किशमिश और काजू डाल दे रही हूँ। आप इसको स्किप कर सकते हैं, आपके पास नहीं है तो मत डालिए। उसके बाद से मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच मिर्चा पाउडर, एक चौथाई चम्मच आमचूर का पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर।
और यहाँ पे मैं हल्दी डाल रही हूँ। आपको हल्दी नहीं पसंद है तो नहीं मत डालिएगा, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल दी हूँ और इसको अच्छी तरह से चला करके मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। उसके बाद से हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसको भी चला चला करके हम भूनेंगे। मसाला को हम जितना ही भूनेंगे उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा, एकदम हलवाई के जैसे। तो देखिए हमने मसालों को भी अच्छी तरह से भून लिया है। उसके बाद से मैं यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया की पत्ती डाल दे रही हूँ। इसको भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये सभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब गैस को बंद कर दिए हैं। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद से हमने आटा को यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए हमारे आटा थोड़ा सा नरम हो गए हैं, ज़्यादा नरम नहीं है। उसके बाद से हम इसको इस तरह से हाथों की सहायता से इस तरह से रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद से हम रोटी जितना बड़ा बनाते हैं उसके हिसाब से उतना बड़ा बड़ा लोई हम काट लेंगे। इस तरह से सभी एक बराबर काट लेंगे ताकि कोई छोटा बड़ा ना हो। इस तरह से हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सभी कट कर लिए हैं। अब इसको उठा करके हम एक इथी में रख देते हैं और उसको ढक करके रखेंगे ताकि वो सूखे नहीं। और एक लोई लेकर के इसका हम रोटी के आकार का हम बेलेंगे। तो देखिए इस तरह से ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है और ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है, रोटी से थोड़ा सा पतला करना है और इस तरह से थोड़ा लंबाई में ही इसको बेलना है। तो देखिए ये अच्छी तरह से बेल गया है। उसके बाद से इसको बीच में से आधे भाग पे हम कट कर लिए हैं। देखिए दोनों एक बराबर है इस तरह से। उसके बाद से मैं एक पीस ले करके इसको इस तरह से हाथों पे रख करके इसमें हम इसके साइड पे अच्छी तरह से पानी लगाएँगे और उसके बाद से इस साइड को उठाते हुए दूसरे साइड में हम मिलाएँगे, कोन की शेप देंगे इसका। देखिए एकदम इस तरह से कोन बन गया है और इस तरह से हाथों में लेकर के और इसको दबा देना है ताकि ये फ्राई करते वक्त खुले नहीं। उसके बाद से इसमें हम मसाला को भर देंगे। आपके कोन में जितना मसाला का फीलिंग भर जाए उतना भरना। और इस तरह से भरने के बाद से इस चारों साइड हम अच्छी तरह से पानी लगाएँगे हाथों की सहायता से। इस तरह से चारों तरफ लगा लेंगे। उसके बाद से हम यहाँ पे एक चून बनाएँगे, इस तरह से करके हम बना लेंगे और इस दोनों को इस तरह से दोनों साइड को आपस में मिला लेंगे और मिलाते हुए अच्छी तरह से हाथों से इसको दबाएँगे और इस तरह से पतला भी कर देंगे ताकि ये अच्छा सा शेप बन जाए समोसे का। तो देखिए हमारे समोसे का शेप बन के रेडी हो गया है। कितना अच्छा है, न ज़्यादा बड़ा है और न ज़्यादा छोटा, एकदम मीडियम में और एकदम क्यूट सा समोसा बन के रेडी हो गया है।
देखिए तो इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेंगे। इस साइड में हम तेल लगाएँगे, उसके बाद से उस साइड को उठाते हुए इस साइड हम कोन की शेप में बनाएँगे और इन सभी को अच्छी तरह से दबाएँगे और इसमें हम मसाला भरेंगे, जितना मसाला आए उतना। और उसके बाद से चारों तरफ पानी लगा करके उसमें हम एक चून बनाएँगे और इस तरह से दोनों साइड को पकड़ करके हम मिला देंगे और इस तरह से हाथों से दबा करके एक इस तरह से पतला करके एक समोसे का शेप दे देंगे, फोल्ड करेंगे थोड़ा सा। तो देखिए हमारा दूसरा समोसा भी बनके रेडी हो गया है। इसी तरह से हमने सभी समोसे बना करके रेडी कर लिए हैं। और समोसे बना करके रेडी करने के बाद से इसका ट्रिक ये है कि हम समोसों को भी 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि हलवाई के जैसे देर तक खस्ता और करारे समोसे बने रहें। उसके बाद से हम इसको तेल में फ्राई करेंगे। तो देखिए हम रख देते हैं 10 मिनट के लिए, उसके बाद से मिलती हूँ। तो देखिए यहाँ पे कढ़ाई हम मीडियम फ्लेम पे गरम किए हैं। ज़्यादा तेल को गरम नहीं करना है, इसको मीडियम ही गरम करना है। तो तेल अच्छी तरह से गरम है, उसके बाद से हम समोसे को हम इसमें इस तरह से डाल देंगे एक एक करके। जितना समोसा हमारे कढ़ाई में आ जाए उतना हम डाल देंगे। और इसको हम पाँच से छः मिनट तक इसको थोड़ा सा भी टच नहीं करेंगे, इसको इसी तरह से मीडियम फ्लेम पे इसको हम पकने देंगे, इसको चलाएंगे नहीं। तो देखिए पाँच से छः मिनट के बाद से समोसे को हम इस तरह से पलट लेंगे। और देखिए कि भी बबल्स नहीं आया है। तो हमको एकदम पाँच से छः मिनट एकदम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। और इसी तरह से हम पलट पलट करके समोसों को फ्राई कर लें। और देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है, एकदम सुनहरा कलर है और एकदम मस्त दिख रहा है, एकदम हलवाइयों के जैसे, और बहुत ही खस्ता भी बना है। तो चलिए इसको मैं दिखाती हूँ जूम करके। तो देखिए एक समोसा, और उसके बाद से हम इन समोसों को एक एक करके इसमें से निकाल लेंगे। देखिए हमारा समोसा कितना अच्छा बना है। तो इसको निकाल लेते हैं, फिर बाकी बचे जो समोसे हैं उनको भी निकाल लेते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना, देखते ही मुंह में पानी आ जा रहा है। तो एक बार आप लोग इसको इस तरह से बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आटा सख्त ही गूँथना है, नरम आटा रहेगा तो एकदम पूरी के जैसे समोसे हो जाएंगे। दो मिनट खस्ता रहेंगे, उसके बाद से फिर से वो नरम हो जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा और समोसे बना करके एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, और फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।